हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत भी सभी को। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो राम राम है सभी को मेरी। और एक नेगेटिविटी पिछले कुछ एक दिन से आपके अंदर जो आई है कि भाई सीटी क्वालिफाइंग मुद्दा जो है उसको सरकार ने नहीं माना, ऐसी कोई बात नहीं है। तो इस नेगेटिविटी से बचकर रहिएगा। कुछ लोग जो है आपके अंदर नेगेटिविटी भर सकते हैं, पर उन लोगों से दूर रहिएगा और अपने मुद्दे को जोर शोर से उठाओ। और जैसा कि हमने डीसी को ज्ञापन सौंपा था हिसार में, नारनौल में, जींद में और रोहतक में, तो उसी के साथ अगला जो ये कार्यक्रम होगा, जो अगला हमारा आंदोलन होगा, वो रहेगा कैथल जिले के अंदर। कैथल जिले के अंदर बिल्कुल 28 नवंबर को कल के दिन सुबह साढ़े ग्यारह बजे आपको नेहरू पार्क में इकट्ठा हो जाना है। और मैं आप लोगों को एक बात कहूंगा भाई, इस नेगेटिविटी से दूर रहना और अब ये आंदोलन जो है ना आपको बड़ा करने की जरूरत है। जो आपको पता है सीटी क्वालिफाइंग मुद्दा और haryana police joining मुद्दा, ये दोनों ही आप लोगों के लिए अहम है। और दोनों तरह के बच्चे, दोनों तरह के बच्चे मतलब कि जिन बच्चों को सीटी क्वालिफाइंग को लेकर अपनी बात उठानी है और जो haryana police joining को लेकर जो अपनी बात उठा रहे हैं, दोनों को एक साथ मिलकर इस आंदोलन को तेज करना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुंचकर अपनी हिस्सेदारी देनी है, ठीक है ना। तो और सभी टीचर्स भी आप सभी का साथ दे रहे हैं। और कल भी कैथल में भी मैं और हमारी पूरी टीम और प-, हरियाणा के जितने भी टीचर्स हैं आपके प्रवीण उडान सर, दीवान सर, केटीडीटी से राजेश भाई और कैथल की जितनी भी ऑफलाइन अकेडमीज, अकेडमीज हैं उनसे भी सबसे बात हुई है। तो वो सभी भी आप सबका साथ देने के लिए यहाँ पर, अ, नेहरू पार्क में आप सबके साथ उपस्थित रहेंगे और इस आंदोलन को तेज करेंगे। तो बिल्कुल संगठित रहना है, एक साथ मिलकर इस आवाज़ को उठाना है। और एक बात मैं आप सबको बता देता हूं, बिल्कुल शांतिप्रिय तरीके से, शांतिप्रिय रूप से इस आंदोलन को तेज करना, किसी भी तरह की हिंसा बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो एक शांतिपूर्ण तरीके से डीसी को ज्ञापन सौंपेंगे और अपनी बात को आगे तक पहुंचाने का काम करेंगे। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ दिखेगी, सरकार ऐसी नहीं कि हमारी बात नहीं मानेगी, जनता के लिए ही सरकार बनती है और आप सबके लिए सरकार बनी है, ठीक है ना। अगर सरकार को लगता है कि इतने सारे बच्चे इस चीज़ से इफेक्टेड हैं और आप सभी चाहते हैं कि सीटी क्वालिफाई हो, तो बिल्कुल इसको क्वालिफाई किया जाएगा। और haryana police का जो ज्वाइनिंग का मुद्दा, सारी जब भर्ती प्रक्रिया पूरी हो चुकी है तो ज्वाइनिंग क्यों नहीं मिल रही उनको बच्चों को, तो इसके लिए भी हमें आवाज़ उठाना है, ठीक है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में 28 नवंबर को कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे, 28 नवंबर कल ही है, तो कल आपको वहां पर पहुंचना है कैथल में नेहरू पार्क में। और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आना, अपने आसपास के जितने भी बच्चे हैं जो सीटी को क्वालिफाई करवाना चाहते हैं सभी को साथ में लेके आना है और इस आंदोलन को तेज करना है। तो मिलते हैं कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे कैथल में नेहरू पार्क में। जय हिंद, जय भारत सभी को, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।